राज्य सरकार, साइबर अपराथ रोखने के दिशा में कृत संकल्पित है और प्रतेव जिला में पुलिस उपादिक्षक साइबर का पद भी स्रिजित किया गिया है से आठिक अपराधिकाई में विवन पदो विवन श्रेनियों में 45ân पदों का स्रिजन किया गया जिनमें अपराध समन्यवयकेंद्र है तूपद ज passport साइबर अपराध सब हैके अरे तूपद शाइबर Cook राइब आत ठेटुपत आधी स्रिजित किये गए हैं तो अब एक और जहां साइबर अपराधी की तैयारी है कि वो नए-नए तक्नीकों से नए-नए साइबर क्राइम के माध्यम से लोगों को शिकार बनाए जैसे फिशिंग आधी जो पहले होते थे इसके अत्रिक रैंसम वेयर डेटा ठेफ्ट आधी अपराध पहले होते थे अब डिजिटल अरेस्ट एक नए अपराध सामने आया है और हैरत की बात यह हो रही है कि डिजिटल अरेस्ट के शिकार कई गणवान ने वेक्ति हो जा रहे हैं देनी होगी कि वे ऐसे अपराधियों के शिकार अपने अपराधियों का शिकार ना बने और अपने जो अधिकार हैं और जो कानून के तहत उन्हें जो अधिकार प्रदत किये गए हैं एक नागरिक को तेश के नागरिक को उस अधिकार को वो ब्योग करें और ऐसी कोई शिक करें बताया गिया one nine three zero हमारा हेल्प लाइन नंबर है इसके अत्रिक आप पुलीस को विविद माध्यमों से भी सुचित कर सकते हैं कि इस अवसर पर एक सुझाओ मैं देना चाहता हो क्योंकि यहां यू के दादिकारी भी बैठे हैं सीडेक के लोग भी बैठे हैं साइबर अपराथ अब एक अनिवार ने विशे होता जाना है और आवशक्ता यह होगी कि प्रतेक सरकारी विभाग में नीजी संस्थानों में सैक्षिनिक संस्थानों में साइबर सुरक्षा प्रशिक्षन और कारेशालाएं नियमित रूप से आयुजित की जाएं इसके साथ ही आज स्कूल के कॉलेज के बहुत से स्टूडेंट्स यहां उपस्तित है इसके साथ ही उनके पाठे करम में भी साइबर सुरक्षा एक अरिवार हिस्सा बने ताकि बच्पन से ही स्टूडेंट एज से ही हमारे स्टूडेंट्स इसका महत समझ सके